हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे 15 सितंबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। सो दोस्तों, आज RR KABELS IPO का आखिरी दिन है और अभी तीन आईपीओ ओवरऑल अभी ओपन है। आज से एक नया आईपीओ ओपन हुआ है जिसका नाम है Yatra ONLINE, तो डेफिनेटली एक्शन तो काफ़ी है। आज एक आईपीओ का allotment भी आने वाला है जिसका नाम है ईएमएस। तो इस वीडियो में सबके ऊपर बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो RR KABELS पे बात करेंगे। सो RR KABELS IPO का आज आखिरी दिन है और आज दोस्तों ये आईपीओ क्लोज हो जाएगा। 1035 रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। मैं 1035 क्यों कह रहा हूँ, because IPO over subscribe हो चुका है या फिर फुली सब्सक्राइब हो चुका है, ये हम कह, कह सकते हैं, यानी सब्सक्रिप्शन पूरा निकल कर आ चुका है। तो अगर आप शेयर में अप्लाई कर रहे हैं तो 1035 पर ही करें, मतलब आईपीओ में अगर अप्लाई कर रहे हैं तो 14 शेयर्स कुल मिला के दोस्तों आपको एक लॉट में मिलेंगे। One nine six four crore का ये इशू है कुल मिलाकर, जिसमें से 180 करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का ऑफर फॉर सेल है। इसका, इसके लिए कंपनी ने अप-, अपने एम्प्लॉयज़ के लिए भी करीबन नाइन्टी एट रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट रखा है। ये बात ध्यान रखिएगा, जो डिस्काउंट है ये सिर्फ कंपनी के एम्प्लॉयज़ के लिए है और किसी के लिए नहीं है। कंपनी के एम्प्लॉयज़ मतलब किसके कंपनी के, RR KABELS के। तो ये ब-, बिल्कुल, आ, ध्यान रखिए क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अब अगर बात करता हूँ उसके करंट सब्सक्रिप्शन की, क्योंकि आज आखिरी दिन है और अभी 2 बजे तक का जो सब्सक्रिप्शन निकल कर आया है, तो पैसा मेजरली एक, एक कैटेगरी की तरफ से आ रहा है, वो है किसकी, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशंस की। तो Q I Bs definitely interested दिख रहे हैं इस आईपीओ के अंदर। 17 गुना दोस्तों क्यू आई बीज ने इस इशू को भर दिया है, कुल मिला के 6,746 करोड़। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड सबसे ज़्यादा कैटेगरी भरी है वो है नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की, करीबन 7.42 टाइम्स दोस्तों ये कैटेगरी भर चुकी है नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की, जो करीबन 2173 करोड़ बैठता है। इसके बाद आता है, अ, रिटेल कैटेगरी। तो रिटेल कैटेगरी कुल मिला के 1.60 टाइम भर चुकी है, जो ऑलमोस्ट 1000 करोड़ के आसपास बैठता है। और जो कंपनी की एम्प्लॉय कैटेगरी है वो 2.26 टाइम सब्सक्राइब हो चुकी है। कुल मिलाकर दोस्तों ये जो इशू है वो 7.28 टाइम्स अभी सब्सक्राइब हो चुका है, जिसको हम सब्सक्रिप्शन को बुरा नहीं कह सकते हैं। अभी तक कंपनी ने ऑलमोस्ट 10,000 करोड़ रुपए रिसीव कर लिए हैं, तो ये अपने आप में एक अच्छा कंपनी ने सब्सक्रिप्शन ओवरऑल अभी तक रिसीव किया है। और हर, अ, अगर आप इसको नोटिस करेंगे तो पैसा लगातार आ रहा है। जैसे मैं इसको, अ, रीलोड करता हूँ वैसे यहाँ पे और पैसा आता हुआ नजर आता है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ क्यू आई बीज इंटरेस्टेड दिख रहे हैं। अब यही देखना है कि क्यू आई बीज कितना लगाते हैं, because ऐसे पिछले, अ, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज के आईपीओ आए थे। फॉर एग्जांपल मैनकाइंड फार्मा लेता हूँ, उसमें भी किसी एक कैटेगरी की तरफ से पैसा आया था, वो थी क्यू आई बीज। इनके द्वारा आ गया था ऑलमोस्ट 40,000 करोड़। जी हाँ, वो इशू भी बढ़ा था 4,000 करोड़ के आसपास का। लेकिन ये है कि हाँ, यहाँ पर कितना पैसा निकल के आएगा ये भी देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। अगला दोस्तों आईपीओ समी होटल्स का। तो Samhi hotels IPO, अ, का आज सेकंड डे है और, अ, अब इसमें पैसा कब लगा सकते हैं इसके बाद, अभी तो आज, आज, आज भी लगा सकते हैं चाहे तो, लेकिन क्या 16 17 को सैटरडे संडे, then आप 18 को और पैसा लगा सकते हैं। वन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। वन वन नाइन शेयर्स कुल मिलाकर आपको एक लॉट में मिलेंगे। वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी करोड़ का दोस्तों ये इशू है, जिसमें से 1200 करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का ऑफर फॉर सेल है। इसकी लिस्टिंग बी एस ई और एन एस ई दोनों पर होगी।
जो इसका करंट सब्सक्रिप्शन है वो मतलब कुछ खास तो नहीं है, मतलब क्यू आई बीज ने अभी तक कुछ ज़्यादा पैसा नहीं लगाया, only one thousand nine hundred four shares के लिए बिड आई है, मतलब क्यू आई बीज के अंदर ऐसा है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने कुल मिला के फोर परसेंट इस इशू को भरा है। रिटेल कैटेगरी ने कुल मिला के फिफ्टी फोर परसेंट इस आईपीओ को भरा है और टोटल मिलाकर ये अभी तक ग्यारह परसेंट भरा है, यानी सब्सक्रिप्शन काफ़ी लो है। अब इसमें भी देखना कि किस कैटेगरी की तरफ से सबसे ज़्यादा पैसा निकल के आता है, लेकिन यहाँ पर मुझे तो लगता है कि क्यू आई बी से पैसा लगाएंगे, जो होगा भी शायद तक। अब देखते हैं होता क्या है, बट हाँ ये है कि कुछ खास पैसा अभी तक इस आईपीओ के अंदर निकल कर नहीं आया है। दोस्तों अगला आईपीओ है Zaggle prepaid ocean services का। ये भी आईपीओ ओपन हो चुका था कल से ही और आज इसका सेकंड डे है। वन सिक्सटी फोर रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। नाइन्टी शेयर्स कुल मिलाकर आपको एक लॉट में मिल रहे हैं। फाइव सिक्सटी थ्री करोड़ का दोस्तों ये इशू है, जिसमें से थ्री नाइन्टी टू करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का ऑफर फॉर सेल है one seventy one point three eight crore का। इसकी भी लिस्टिंग बी एस ई और एन एस ई दोनों पर होगी। जो करंट सब्सक्रिप्शन है वो यहाँ पर भी कुछ खास नहीं, मतलब क्यू आई बी ने तो बिल्कुल भी अप्लाई नहीं किया है, एक भी शेयर के लिए एप्लीकेशन बिड नहीं आई है, तो ये अपने आप में काफ़ी कम है, मतलब कुछ है ही नहीं, काफ़ी कम तो क्या ही है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने कुल मिला के अभी तक ट्वेंटी वन परसेंट भरा है, कुल मिला के अट्ठारह करोड़ के आसपास की एप्लीकेशन रिसीव हुई है। रिटेल कैटेगरी जरूर पूरी सब्सक्राइब हो चुकी है, one point six two time दोस्तों रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हो चुका है। हाँ ये भी है कि रिटेल पोर्शन सबसे ज़्यादा छोटा है, इसीलिए one point six two time subscribe हो गया है, लेकिन कुल मिलाकर ये जो इशू अभी तक मात्र पैंतीस परसेंट भरने में कामयाब हुआ है, एक सौ नौ करोड़ के आसपास इसमें पैसा आया है। तो ये है कि इसमें भी कुछ खास सब्सक्रिप्शन तो नहीं है, बट क्योंकि देखिए इशू का साइज़ अब ज़्यादा बढ़ता बचा हुआ दिखता नहीं है, तो ये है कि हाँ ये भर जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आज से फ्रेंड्स एक नया कंपनी का आईपीओ ओपन हुआ है जिसका नाम है यात्रा ऑनलाइन। यात्रा ऑनलाइन आज से ओपन हो चुकी है आईपीओ और ये ट्वेंटी सितंबर तक ओपन रहेगी, तो फिफ्टींथ उसके बाद आप पैसा लगा सकते हैं अट्ठारह को। आ, उसके बाद बाजार की छुट्टी भी रहेगी एक दिन की, जो I think nineteen को है, because Ganesh Chaturthi है नाइनटीन्थ को, एंड टेन ट्वेंटीथ को पैसा लगा सकते हैं। तो फिफ्टींथ, एटीन्थ और ट्वेंटी, इन तीन दिन इस आईपीओ के अंदर पैसा आएगा। वन फोर्टी टू रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, वन जीरो फाइव शेयर्स आपको एक लॉट में मिल रहे हैं। दोस्तों इस इशू का साइज़ करीबन सेवन सेवेंटी फाइव करोड़ का है, जिसमें से सिक्स जीरो टू करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का वन सेवेंटी थ्री करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। इसकी भी लिस्टिंग बी एस ई एन दोनों पर होगी, लेकिन कल कंपनी ने almost forty five percent of the issue anchor investor से जुटा लिया है। और क्योंकि देखिए यहाँ पर जो कैटेगरी है वो इस तरीके से बांटी गई है कि इसमें सबसे बड़ा पोर्शन दोस्तों क्यू आई बीज़ के पास आता है, फिर रिटेल, फिर एच एन आईज़ के पास आता है और फिर रिटेल के पास आता है, और उसमें क्यू आई बीज़ और एच एन आईज़ दोनों मिल जाते हैं एक साथ ही, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट उनके पास रहता है। अब जो यहाँ पे करंट सब्सक्रिप्शन है वो यहाँ पर भी कुछ खास नहीं है, क्यू आई बीज़ ने कुछ भी पैसा अप्लाई नहीं किया है, नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास इस इशू को भरा है और रिटेल ने करीबन फोर्टी टू परसेंट इस इशू को भरा है। कुल मिला के अभी तक आठ परसेंट पैसा जो है वो इस आईपीओ के अंदर आया है, जो मात्र चौंतीस करोड़ बैठता है। तो ये है कि काफ़ी लो सब्सक्रिप्शन है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है।
अब बाकी आईपीओ के बारे में बात कर लेते हैं तो Manoj Vaibhav gems and jewellery एक मेन बोर्ड आईपीओ है जो दोस्तों ओपन होने वाला है ट्वेंटी सेकेंड सितंबर से दो सौ पंद्रह रुपये का इसका प्राइस बैंड है। कोई ग्रे मार्केट नहीं स्टार्ट हुई है अभी तक, साइज़ भी काफ़ी छोटा है। Sai silks और Sai सिल्क ये एक मेन बोर्ड आईपीओ है जो ओपन होने वाला है 20 सितंबर से 22 सितंबर के बीच में। दो सौ बाईस रुपये का प्राइस बैंड है, 1200 करोड़ का ये इशू है, तो देखना है कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव कर पाता है। अगला आईपीओ Signature global का, तो Signature Global India IPO open होने वाला है दोस्तों 20 सितंबर से 22 सितंबर के बीच में। थ्री एटी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेवन रुपये करंट ग्रे मार्केट चल रही है जो ऑलमोस्ट सात परसेंट बैठती है। हाँ ये है कि 730 करोड़ का इशू है तो इशू का साइज़ तो ठीक ठाक है, बट यही देखने की कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव कर पाता है। अगला है मार्को केबल्स, ये एक N S C S M E issue है, आ, कोई खास अभी तक इसकी ग्रे मार्केट तो नहीं है। छत्तीस रुपये के आसपास का प्राइस बैंड है इसका और अट्ठारह करोड़ का इशू साइज़ है जो इक्कीस तारीख से पच्चीस सितंबर के बीच में ओपन होगा। हाई ग्रीन कार्बन एक N S C S M E issue है जो दोस्तों ओपन होने वाला है कब से, ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर से ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर के बीच में। Fifty two point eight zero crore का दोस्तों इस आईपीओ का इशू साइज़ है, फोर्टी परसेंट ग्रे मार्केट है जो ठीक ठाक दिखती है। अगला है मंगलम अलॉयस, एक N S C S M issue जो अस्सी रुपये का इसका प्राइस बैंड है, ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर के बीच में खुलेगा। Fifty four point nine one crore का दोस्तों इस आईपीओ का इशू साइज़ है। अगला है मधुरन सॉरी मधुसूदन मसाला, एक N S C S M issue, current grey market sixty percent के चल रही है, सेवेंटी रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, twenty three point eight zero crore का इसका इशू साइज़ है जो एटीन सितंबर से ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर होगा। अगला है टेक्नो ग्रीन सॉल्यूशंस, एक B S C S M E issue जो 18 सितंबर से 21 सितंबर के बीच में ओपन होने वाला है। करंट प्राइस एटी सिक्स रुपीज़ का है, लेकिन कोई ग्रे मार्केट नहीं है, तो देखना ये कि कितना इसको सब्सक्रिप्शन रिसीव होता है। Yatra online आप देख सकते हैं कोई ग्रे मार्केट नहीं है और ग्रे मार्केट ना होने का कारण भी एक है कि लो सब्सक्रिप्शन है। दूसरी बात अब ये देखने कि कितना ये आगे बढ़ पाता है, वैसे तो कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आ रही है। बीस सितंबर तक ये आईपीओ ओपन है। सेलेसर गैजेट्स एक N S C S M issue जिसकी ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट 55% ऊपर चल रही है और 50 करोड़ का इस आईपीओ का इशू साइज़ है जो 15 सितंबर से 20 सितंबर के बीच में ओपन होगा। अब ये देखना है कि दोस्तों कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव कर पाता है। अभी तक तो वन टाइम से आईपीओ सब्सक्राइब हो चुका है, एक अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव होगा इसकी उम्मीद है। अगला है हॉलमार्क ऑप्टो मैकाट्रॉनिक्स, एक N S C S M issue जो करीबन 11 करोड़ का इस, जिसका इशू साइज़ है, ये भी 20 सितंबर तक ओपन रहेगा, आज से ही ओपन हुआ है, बट कोई ग्रे मार्केट नहीं है। अगला है कोडी टेक्नोप्ला टेक्नोलैब, ये एक N S C S M issue है जो दोस्तों आज से ओपन हुआ है और ये भी 20 सितंबर तक ओपन रहेगा। इसका भी कोई ग्रे मार्केट मतलब इसका भी ग्रे मार्केट अगर देखा जाए तो कंपेटिवली ठीक है, मतलब बुरा नहीं है, बट 28% के आसपास का है। 27 करोड़ का इस आईपीओ का इशू साइज़ है। Zaggle प्रीपेड करीबन 12% करंट ग्रे मार्केट चल रही है, मतलब टू बी ऑनेस्ट कुछ खास नहीं है, बट ठीक है, अब देखते कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव होता है। अगला है समी होटल्स, ग्रे मार्केट में गिरावट थी और अब ऑलमोस्ट आठ परसेंट के आसपास पहुंच चुकी है, तो यहाँ पर भी लगातार गिरावट ही है, कुछ खास अच्छे संकेत नज़र नहीं आ रहे हैं।
अगला है दोस्तों आईपीओ RR केबल्स का। तो RR केबल्स की ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट 8.79% है, जो लगातार नया लो लगा रही है, कोई हाई नहीं है, लो है। अब ये देखना है कि कितना यहाँ पर ऊपर ग्रे मार्केट जा पाती है। कुंदन एडिफाइस एक N S C S M E issue जिसका आज आखिरी दिन है और देखते हैं कितना टोटल सब्सक्रिप्शन रिसीव कर पाता है। वैसे तो दोस्तों ये इशू का जो ग्रे मार्केट है वो 21-22% है, बट ये है कि ठीक है, मतलब अब क्या ही कह सकते हैं। अब देखना ये है कि कितना पे लिस्ट हो पाता है। 21 तारीख को वैसे इस आईपीओ का अलॉटमेंट है। चावड़ा इंफ्रा इस आईपीओ का अलॉटमेंट 20 तारीख को आने वाला है और 95% की ग्रे मार्केट चल रही है। एक अच्छी लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन है यहाँ पर, बट उससे पहले अलॉटमेंट है। अभी तो 95% ग्रे मार्केट चल रही है। EMS IPO, आज इस आईपीओ का अलॉटमेंट है एंड डेफिनेटली एक सेपरेट वीडियो आएगा allotment status पे किस तरह से चेक करना है। करंट ग्रे मार्केट 47% की चल रही है, जो अपने आप में काफ़ी दमदार दिखती है। यूनी हेल्थ कंसल्टेंसी एक और N S C S M E issue जो ओपन होने ओपन हो चुका था और अब अलॉटमेंट है कब, आज। तो आज अलॉटमेंट है इस आईपीओ का और देखते हैं अब अलॉटमेंट कितनी बजे निकल के आता है। बट ये है कि 20.45% के आसपास की करंट ग्रे मार्केट है। जीवन राम शिवदत्त राय इस आईपीओ का भी अलॉटमेंट आज ही है, बट ग्रे मार्केट काफ़ी बढ़िया है, जिनको भी मिलेगा काफ़ी बढ़िया आईपीओ मिल सकता है। मेसन वॉल्स इंडिया एक B S C S M issue, इस आईपीओ का भी अलॉटमेंट आज ही है, तो देखते हैं यहाँ पे अलॉटमेंट किन किन को मिलता है। वैसे ग्रे मार्केट बहुत शानदार है। Jupiter lifeline allotment already out हो चुका है और अब लिस्टिंग है एटीन को। अब देखते हैं किस तरह की लिस्टिंग होती है इस आईपीओ की। इस आईपीओ की लिस्टिंग मंडे को है and current grey market thirty one point four two percent है। वैसे तो आज आईपीओ लिस्ट भी हुए, इसमें कहन packaging B S C S M issue बिल्कुल 90% पर लिस्ट होता है। बी एस सी पे 90% से ऊपर कोई आईपीओ लिस्ट नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पर 90% की लिस्टिंग होती है तो अपने आप में बहुत ही दमदार लिस्टिंग हुई, तो एक बहुत ही अच्छी लिस्टिंग हुई because issue का साइज़ भी काफ़ी छोटा था। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.